Hello friends, I welcome you on this tutorial video. और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि होलो कोन का centre of mass कैसे निकाला जाता है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। अब centre of mass निकालने के लिए हम इस डायग्राम को कंसिडर करेंगे। यहाँ पर हमने जो कोन है उसका जो वर्टेक्स है उसको ओरिजिन पे रखा हुआ है और कोन को इस तरह से रखा हुआ है कि वो एक्स एक्सिस के अक्रॉस हमें सिमेट्रिक दिख रहा है। ओके, और कोन की जो हाइट है वो कैपिटल एच के बराबर, जो रेडियस ऑफ बेस है वो है कैपिटल आर, जो मास है कोन का वो है कैपिटल एम और जो स्लांट हाइट है वो है कैपिटल एल के बराबर। ओके, अब यहाँ पर हम सिमेट्री का यूज कर रहे हैं ताकि हमें कम से कम मेहनत में centre of mass निकाल पाए। ओके, अब सिमेट्री की वजह से ये जो कोन है इसका centre of mass इस एक्स एक्सिस पर किसी पॉइंट पर होना चाहिए, ओरिजिन और इसके बेस के सेंटर के बीच में। ओके, सपोज जैसे ये पॉइंट हो गया, अभी हमने माना कि जो centre of mass है वो यहाँ कहीं हो सकता है। ओके, अब हमें क्या ये पॉइंट निकालना है। ओके, अब centre of mass निकालने के लिए जो फॉर्मूला यूज होगा वो होगा X D M X C M equals to C M मतलब centre of mass upon integral x D M upon integral D M. Okay, ये हम यूज करते हैं फॉर्मूला जब कंटिन्यूस ऑब्जेक्ट की बात होती है और उसमें जो डी एम है हमें क्या करना रहता है, इस कंटिन्यूस ऑब्जेक्ट में एक डिफरेंशियल एलिमेंट कंसिडर करना पड़ता है। सो डी एम उस डिफरेंशियल एलिमेंट क्या होता है, मास। एक्स क्या होता है, जो भी रेफरेंस एक्सिस से उसका उस डी एम मास तक का जो डिस्टेंस है वो है एक्स के बराबर। ओके, तो हमें यहाँ पर इस कोन में भी क्या करना है, एक डिफरेंशियल एलिमेंट कंसिडर करना पड़ेगा। अब क्योंकि ये होलो कोन है तो इसके पास केवल इसका कर्व्ड सरफेस एरिया होगा। ओके, होलो कोन है तो केवल कर्व्ड सरफेस एरिया की ही हम बात कर सकते हैं इसमें। ओके, सो डिफरेंशियल एलिमेंट मैं यहाँ पर कंसिडर कर रहा हूं, तो इस होलो कोन में एक ring as a differential element consider होगी, वो मैं आपको बताता हूं। सो यहाँ हमने एक सर्कुलर रिंग कंसिडर करी है जिसका जो रेडियस है वो स्मॉल are और वाई एक्सिस से उस रिंग का जो डिस्टेंस है वो है एक्स के बराबर, विड्थ है डी एक्स के बराबर और इस रिंग का जो मास है वो होगा डी एम। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, इस डी एम वैल्यू को निकालना है। ओके, सो डी एम कैसे निकालेंगे, हमें क्या मानना है कि ये जो होलो कोन है इसके पास सरफेस एरिया है केवल, तो इसकी मास पर यूनिट एरिया, ये जो डेंसिटी है वो थ्रू आउट कोन के क्या होनी चाहिए, कांस्टेंट होनी चाहिए। ओके, सो डेंसिटी की बात करें तो पूरे कोन का मास अपॉन पूरे कोन का कर्व्ड सरफेस एरिया, वो क्या होता है, पाई uh, पूरे कोन का जो रेडियस ऑफ बेस है वो है कैपिटल आर इंटू की slant height L, it is equals to D M, D M upon इस डी एम जो इस रिंग है उसका मास डी एम है और इसका एरिया हमें नीचे डिवाइड में लिखना है। तो एरिया क्या होगा, इसका सरकमफेरेंस जो कि है two pi small R into इसकी जो विड्थ है वो है डी एक्स के बराबर। ओके, तो यहाँ पर पाई और पाई कैंसिल हो गया और डी एम की बात करें तो वो हो जाएगा two M R d x upon R L. Okay, अब कैपिटल एम, कैपिटल आर और ये कैपिटल एल, ये बड़े वाले, ये पूरे कोन का मास, रेडियस और स्लांट हाइट है, तो ये हमें क्या कांस्टेंट की तरह ट्रीट करना है। ओके, एम आर और एल के, एल को। अब डी एम की वैल्यू हम यहाँ पर पुट करें तो हमें यहाँ पर मिलेगा x C M equals to integral of x, D M की वैल्यू पुट करें तो वो है two M small r d x upon capital R into capital L upon integral two M R d x upon R L. ये हमने वैल्यू पुट कर दी डी एम की। अब जो जो कांस्टेंट है उसे हम क्या करेंगे, Integration से बाहर निकाल देंगे। ओके, सो कांस्टेंट क्या है, टू नंबर कांस्टेंट है, कैपिटल एम आर और एल ये कांस्टेंट है, तो न्यूमरेटर से भी ये क्वांटिटी बाहर निकल जाएगी और अंदर बचेगा x R d x upon denominator से भी ये क्वांटिटी बाहर निकल जाएगी और नीचे बचेगा अंदर मतलब Integration के R d x. Okay, so two M by R L ये पूरा एक दूसरे से कैंसिल हो गया। ओके, और फाइनली हमारे पास बचेगा, सो फाइनली ये बचा है अब। ओके, अब यहाँ हम देख सकते हैं कि एक्स आर ये दोनों वेरिएबल है और इंटीग्रेट हमें एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहा है। ओके, मतलब एक्स चेंज होएगा तो उसके साथ में आर भी चेंज होएगा, तो एक्स और आर दोनों क्या है, वेरिएबल है। तो हमें क्या करना रहेगा, r in terms of x लिखना पड़ेगा। ओके, तभी हम ये ऊपर वाला इंटीग्रल और नीचे वाले इंटीग्रल को इवेल्युएट कर पाएँगे। सो मैं ये सेक्शन रब कर रहा हूँ, अभी हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। सो एक्स और आर में रिलेशन लाने के लिए हम यहाँ पर सिमिलर ट्रायंगल्स का यूज करेंगे। ओके, मैंने क्या करा है, ये जो कोन है इसका अगर हम फ्रंट व्यू देखें ऊपर के सेक्शन का तो वो हमें कुछ ऐसा दिखेगा। ओके, अब यहाँ पर हम देखें तो ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल ये दोनों 90 डिग्री और ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल, उन दोनों में ये जो एंगल है वो कॉमन है, तो बाय एंगल एंगल क्राइटेरिया ये दोनों ट्रायंगल्स क्या हो गए, सिमिलर हो गए। ओके, अब ट्रायंगल सिमिलर है तो इनके साइड्स के रेशियो क्या होंगे, इक्वल होंगे। ओके, मतलब कि बड़े वाले ट्रायंगल का बेस अपॉन छोटे वाले ट्रायंगल का बेस ये बराबर होना चाहिए बड़े वाले ट्रायंगल की हाइट अपॉन छोटे वाले ट्रायंगल की हाइट। ओके, अब यहां से हम आर की वैल्यू निकालें, so r is equals to x into capital R by h. ये हमने स्मॉल आर की values in terms of x निकाली है। अब ये वैल्यू हमें क्या करना है, इस इंटीग्रल में पुट करना है। सो वैल्यू पुट करने पर X C M equals to x तो एज इट इज और आर की value into x capital R by h d x upon integral x R by h d x. Okay, अब यहाँ पर हम वापस से देख सकते हैं कि आर और एच ये दोनों क्या है, कांस्टेंट, तो आर बाय एच को हम वापस से ऊपर वाले इंटीग्रल से बाहर निकाल सकते हैं और नीचे वाले इंटीग्रल से भी क्या कर सकते हैं, बाहर निकाल सकते हैं। और न्यूमरेटर में x इंटू एक्स इस इंटीग्रल के अंदर वो हो जाएगा x square. So R by H और आर बाय एच ये दोनों हो गए कैंसिल। ओके, अब बचा क्या, integral of x square d x और नीचे integral of x d x. अब यहाँ पर हमें लिमिट पुट करनी है। अब इंटीग्रेशन किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, एक्स के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पर हमें इस एक्स की, अ, लिमिट पुट करनी है। ओके, सो ये स्टार्ट होगा एक्स जीरो से स्टार्ट होगा और मैक्सिमम कहाँ तक जाएगा, एच तक जाएगा। ओके, सो लोअर लिमिट रहेगी जीरो और अपर लिमिट रहेगी कैपिटल एच के बराबर। यहाँ पर भी लोअर लिमिट जीरो और अपर लिमिट होगी कैपिटल एच के बराबर। ओके, मैं ये रब कर रहा हूँ। अब ऊपर वाले इंटीग्रल को सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, x cube by three. Okay, limit put करें तो अपर लिमिट होगी कैपिटल एच और लोअर लिमिट होगी जीरो। नीचे वाले इंटीग्रल को इवेल्यूट करेंगे तो x का इंटीग्रेशन क्या होता है, x square by two, upper limit h, lower limit zero. Okay, limit substitute करने पर हमें यहाँ पर मिलेगा h cube by three upon h square by two. Okay, अब यहाँ पर एच स्क्वायर दो एच कैंसिल हो जाएंगे तो एक एच बचेगा और फाइनली हमें मिलेगा twice h by three. Okay, मतलब कि इसका centre of mass कहाँ होगा, वर्टेक्स से ट्वाइस एच बाय थ्री नीचे जाएं तो उस पॉइंट पे एक्स एक्सिस के उस पॉइंट पर क्या होगा, आ, इसका centre of mass. ओके, अब ये मैं पूरा रब कर रहा हूं। अब ध्यान से समझिएगा, centre of mass ये क्या आया है, two h by three. Okay, अब आप बुक, कोई बुक्स में देखोगे तो आपको centre of mass h by three भी मिलेगा। ओके, अब ऐसा क्यों होता है कि दो अलग-अलग, अ, आंसर हमें मिल रहे हैं, तो डिफरेंस ये है कि रेफरेंस आपने क्या लिया है। ओके, हमने यहाँ पर प्रॉब्लम को स्टार्ट करते समय रेफरेंस क्या लिया था, वर्टेक्स से। ओके, वर्टेक्स से हमने डिस्टेंस काउंट करना स्टार्ट करा था। तो अभी हमारा जो, अ, आंसर आया है, अ, टू एच बाई थ्री, ये किसके हिसाब से आया है, वर्टेक्स के हिसाब से। तो वर्टेक्स से नीचे हम टू एच बाई थ्री आएंगे तो इस पॉइंट पे क्या होगा, centre of mass.
Two h by three distance नीचे वर्टेक्स से यहाँ पर, तो इस पॉइंट पे क्या होगा इसका centre of mass. और अगर आप बेस से, बेस से रेफरेंस लें, ये बेस से रेफरेंस लें तो बेस से ऊपर कितना जाना पड़ेगा, एच बाय थ्री, इतना ऊपर क्या होगा इसका centre of mass. ओके, अब ऐड करके देख लें, two h by three plus h by three, ये बराबर किसके आएगा, एच के आएगा। ओके, तो अंतर क्या आता है कि हमने रेफरेंस क्या लिया है। अगर हमने वर्टेक्स रेफरेंस लिया है तो आंसर क्या आएगा हमारा टू एच बाय थ्री, और अगर हमने बेस, बेस से रेफरेंस लिया है तो जो हमारा आंसर है वो क्या आएगा, h by three. So x is equals to two h by three from vertex of cone and x is equals to h by three from base of cone. Okay, so ये पूरा वीडियो था, uh, centre of mass of hollow cone पे कैसे उसको निकाला जाता है। And I hope that this video will be helpful for you all. और आपको वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड है आपको उसकी तुरंत इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.